Hello friends, welcome back to Darpan boutique. तो कैसे हैं आप सभी? और आज हम आपको बताने वाले हैं ये वाला मस्त सा ड्रेस बनाना। ये वाला जो ड्रेस है ये हमारा दो पार्ट में बनेगा। एक है हमारा ऊपर वाला, इसकी जो फ्रॉक है वो, और एक है इसके नीचे का ट्राउजर। तो ट्राउजर तो हम लोग ऑलरेडी बना चुके हैं। तो ये है हमारा ट्राउजर जो मैंने ऑलरेडी आपको बनाना सिखा दिया है। अगर आपने अभी तक भी इस ट्राउज़र की कटिंग एंड स्टिचिंग की वीडियो नहीं देखी है तो जाकर देख लीजिए, लिंक हमने डिस्क्रिप्शन में दे दिया है। जिस जिसने इस ट्राउज़र की कटिंग एंड स्टिचिंग देखी है उनको ये पता होगा कि इस ट्राउज़र की साइड में से कुछ फैब्रिक हमारा बच गया था, वो है ये फैब्रिक। कुछ इतना फैब्रिक हमारा बच गया था जो हमारी इस ड्रेस में चोली में अस्तर लगाने के काम में आ जाएगा। तो इस ड्रेस में कितना मटेरियल यूज होने वाला है ये देख लेते हैं। ये जो ड्रेस है ये हमारी बनी है जॉर्जेट के फैब्रिक से। तो ये हमारी जो जॉर्जेट है ये ली है हमने साढ़े तीन मीटर। साढ़े तीन मीटर जॉर्जेट में ये वाली ड्रेस हमारी आराम से बन जाएगी। तो लंबाई में तो हमने ये जॉर्जेट साढ़े तीन मीटर ली है और इस जॉर्जेट के फैब्रिक की जो विड्थ है ये है फोर्टी थ्री इंच की। तो जॉर्जेट के बाद अब बारी आती है अस्तर की। तो हमने ट्राउजर के लिए लिया था दो मीटर फैब्रिक और दो मीटर फैब्रिक में से हमारा ट्राउजर बन गया है और इतना फैब्रिक बचा है हमारा कि इस ड्रेस की चोली में अस्तर लग जाएगा। और ये जो ड्रेस है इसमें सिर्फ चोली में ही अस्तर लगा है, नीचे वाले पार्ट में अस्तर नहीं लगा है। तो हमारा जो ट्राउजर में से फैब्रिक बचा है उसी में से हमारा अस्तर लग जाएगा, काम हो जाएगा। अगर आपका ट्राउजर में से फैब्रिक नहीं बचता है और अगर आपको अलग से फैब्रिक लेना है तो आप चोली के लिए एक मीटर फैब्रिक अलग से ले सकते हैं। तो इस ड्रेस को बनाने के लिए ये रहा हमारा मेजरमेंट।
हमारी ड्रेस की फुल लंबाई है पचास इंच, सीना है हमारा तीस इंच का, कमर है चौबीस इंच की, चोली रखेंगे हम चौदह इंच की और स्लीव्स है हमारी पच्चीस इंच की और स्लीव्स की गोलाई रहेगी हमारी आठ इंच की। आगे का गला है हमारा छह इंच का और पीछे का गला है हमारा ढाई इंच का।
तो सबसे पहले हम निकालेंगे इसमें से चोली। तो ये हमारा सिंगल फैब्रिक है, इसको हमें यहाँ से फोल्ड कर देना है। तो ये होगा हमारा डबल फैब्रिक। और इसमें हम पीछे का गला छोटा बनाएंगे इसलिए हम शोल्डर को एक इंच डाउन कर लेंगे। यहाँ से हमें एक इंच शोल्डर को डाउन कर लेना है। शोल्डर हम रखने वाले हैं सात इंच के क्योंकि पीछे का गला हमारा छोटा है। आर्महोल्स रखेंगे हम साढ़े छः इंच पर और यहाँ से इंची टेप को रखना है। और चोली की लंबाई हमारी चौदह इंच की है तो पंद्रह इंच पर निशान लगाएंगे। आधा इंच सिलाई में यहाँ पर दब जाएगा और आधा इंच यहाँ पर दब जाएगा, तो चोली हमारी तैयार चौदह इंच की आ जाएगी। अब हम लगाएंगे फिटिंग के निशान। तो सीना है हमारा तीस इंच का, तीस इंच में हम दो इंच की लूजिंग ऐड कर देंगे तो हो जाएगा बत्तीस इंच। बत्तीस का चौथा भाग करेंगे तो आएगा आठ इंच, तो आठ इंच पर निशान लगा लेंगे। कमर है हमारी चौबीस इंच की, चौबीस इंच में दो इंच की लूजिंग ऐड करेंगे तो हो जाएगा छब्बीस इंच। छब्बीस का चौथा भाग करेंगे तो आएगा साढ़े छह इंच, साढ़े छह इंच पर निशान लगा देंगे। यहाँ पर हम बनाएंगे टक्स। टक्स के लिए हम एक इंच का इसमें एक्स्ट्रा मार्जिन रख लेंगे, तो साढ़े छह की जगह साढ़े सात इंच पर निशान लगा देना है। अब इन निशानों को लंबा कर लेंगे, यहाँ पर एक सीधी लाइन ड्रॉ कर देंगे और इस निशान को इससे मिला देंगे। और यहाँ पर जितना फैब्रिक बच रहा है ये हमारा मार्जिन हो जाएगा। अब हमें यहाँ से इंची टेप को रखना है और पौने एक इंच पर निशान लगा देना है और यहीं से हम इसमें कर देंगे गोलाई।
अब इन्हीं निशानों के ऊपर से कटिंग कर देंगे।
तो हमने एक साइड की चोली निकाल ली है, इसी को उठाएंगे, यहाँ पर रख देंगे और इसी की बराबरी से एक चोली और निकाल लेंगे। तो इसी के जैसे हमने इस वाले पार्ट की भी कटिंग कर दी है। तो दोनों साइड की चोली हमारी निकल गई है। अब हमें यहाँ पर एक कट लगा देना है और एक कट हम यहाँ पर लगा देंगे, तो यहाँ से हमारी फिटिंग आ जाएगी। तो ये तो हो गया हमारा फ्रंट पार्ट और ये हो गया हमारा बैक पार्ट। तो इसमें हमें बैक के गले की कटिंग करना है। तो गले की विड्थ रखेंगे हम ढाई इंच और गले की लंबाई हम रखेंगे ढाई इंच। लाइन खींचकर बॉक्स बना लेंगे और इसमें गोलाई कर देंगे और इसी निशान पे से कटिंग कर देंगे। तो बैक पार्ट की कटिंग तो हो गई है। अब ले लेंगे हम फ्रंट पार्ट। अब फ्रंट वाले आर्म होल्स में हमें करना है एक्स्ट्रा गोलाई। तो यहाँ से इंची टेप रखेंगे, एक इंच पर निशान लगा लेंगे और इस तरह से हमें इसको यहाँ से तिरछा रखना है और मिला देना है एक इंच वाले निशान से, और इसको हमें यहाँ से ऐसे गोलाई करके मिला देना है। इस तरह से हम इसमें गोलाई करेंगे, ये देखिए कुछ इस तरह से। अब इसके गले की विड्थ रखने वाले हैं हम ढाई इंच और यहाँ पर एक तिरछा कट लगा देंगे। अब फ्रंट वाले नेक की कटिंग करना है तो हम करेंगे इसको बकरम के ऊपर। फ्रंट वाला गला हमारा छः इंच का है तो साढ़े छः इंच पर निशान लगा देंगे, आधे इंच ऊपर सिलाई में दब जाएगा। गले की विड्थ रखेंगे हम पौने तीन इंच। लाइन खींचकर बॉक्स बना लेंगे। इसमें हम बनाएंगे शेप वाला गला। तो यहाँ से तो हमें सीधा लेना है, यहाँ से तो ये सीधा ही आएगा और यहाँ से हमें हल्की सी इस तरह से शेप दे देना है। अब इसी निशान के ऊपर से कटिंग कर देंगे। इसे हम खोल कर चेक करेंगे तो ये एकदम परफेक्ट शेप आ गया है। अब आधे इंच बाहर साइड से कटिंग कर लेंगे। तो ये हमारे फ्रंट वाले नेक की भी कटिंग हो गई है। तो बैक वाली चोली की भी कटिंग हो गई, फ्रंट की भी कटिंग हो गई, फ्रंट का नेक भी कटिंग हो गया। तो ये जो बैक वाला गला है इसके लिए पट्टी और निकाल लेते हैं। तो इसको हमें यहाँ से फोल्ड कर देना है फैब्रिक को और इसको रखेंगे और इसी की बराबरी से कटिंग कर देंगे। अब डेढ़ डेढ़ इंच बाहर साइड से कटिंग कर लेंगे। बैक साइड गले की पट्टी भी निकल गई है। ये जो हमारे पास फैब्रिक बचा है यहाँ से हमारा फ्रंट का गला निकल जाएगा। अब हमने ले लिया है अपना जॉर्जेट का फैब्रिक। अब इस फैब्रिक की हमें विड्थ चेक करनी है। तो यहाँ से लेके पूरे यहाँ तक हमारे फैब्रिक की विड्थ है 43 इंच की। यहाँ से हमारे फैब्रिक की विड्थ 43 इंच की है, तो इस साइड से भी हमें अपना फैब्रिक 43 इंच का लेना है। ये आ गया हमारा 43 इंच, यहीं से लेंगे और इस फैब्रिक को डबल कर लेंगे। तो ये हमने डबल कर लिया फैब्रिक। यहाँ से इतना जो फैब्रिक बच रहा है इसकी हम यहाँ से कटिंग कर लेंगे। तो 43 इंच के बाद जितना फैब्रिक एक्स्ट्रा था इसको हमने हटा दिया है। तो अब ये फैब्रिक हमारा यहाँ से भी 43 इंच का है और यहाँ से भी 43 इंच का है और यहाँ से हमारा फैब्रिक डबल है। अब हमें यहाँ पर उंगली रखना है और यहाँ से इस फैब्रिक को पकड़ लेना है इस साइड से। इस वाले फैब्रिक को यहाँ से लेंगे और इस तरह से हम इसको घुमा देंगे। घुमा के इसको बराबर कर लेंगे और इस फैब्रिक को हम अपनी साइड इस तरह से घुमा लेंगे और यहाँ से करनी है हमें कमर की कटिंग। तो इस फैब्रिक को हमने इस तरह से ट्रायंगल में बिछा के रख लिया है। तो ये जो ड्रेस बना रहा है इसकी जो फुल लेंथ रख रहा है हम वो रख रहा है 50 इंच की। तो यहाँ से इंची टेप को हमें रखना है, इतना हमारा सिलाई में चला जाएगा जब हम सिलाई लगाएंगे। तो यहाँ से इंची टेप को रखना है 50 इंच पर और जाएंगे हम ऊपर वाली साइड, ऊपर साइड जाएंगे तो इसमें से ऊपर साइड हमने 14 इंच की चोली ऑलरेडी निकाल ली है। तो 14 इंच चोली का माइनस करके यहाँ पर हम निशान लगा लेंगे, क्योंकि आधे इंच यहाँ पर सिलाई में जाएगा तो 14 इंच आ जाएगा। तो 14 इंच चोली का हमने माइनस कर दिया है। तो यहाँ से लेके यहाँ तक ये हो गई हमारी ड्रेस की लेंथ। अब हमें यहाँ से लेके यहाँ तक इसकी लेंथ देखनी है। तो ये आ रहा है हमारा 25 इंच का, तो 25 25 पे हम निशान लगा लेंगे कुछ इस तरह से। तो हमारा निशान आया यहाँ पर। अगर आपकी ड्रेस की लेंथ 50 इंच से भी ज़्यादा है तो आपका निशान यहाँ पर भी आ सकता है। जितनी भी ज़्यादा होगी उतना ही आपका ये निशान ऊपर चला जाएगा। अब इसी निशान के ऊपर से कटिंग कर देंगे। तो ये देखिए ये हमारी ड्रेस की कटिंग हो गई है। टन टना। अभी मैं बनाऊंगी ना तो आपको और अच्छे से पता चलेगा कैसा लग रहा है। अभी इसको यहीं से ऐसे बीच में ही रख देना है वापस से, और यहाँ पर हम एक सेंटर का कट लगा देंगे तो हमें इसमें गैदर्स बनने में आसानी रहेगी। तो इसकी हमारी घेर की कटिंग तो हो चुकी है, इसको कर देते हैं साइड में। जब मैं स्टिच करूंगी तो आपको बता दूंगी। और ये जो फैब्रिक बचा है हमारा, इसका बहुत बढ़िया यूज़ हम करने वाले हैं, तो अभी तो रख देते हैं इसको। अब हम निकालना है अपनी चोली एंड स्लीव्स, तो ये वाला फैब्रिक ले लेते हैं। अब ये जो फैब्रिक हमारे पास बचा है इसको हमें लेना है और यहाँ से फोल्ड कर लेना है। एक बार फोल्ड कर लिया और एक बार और फोल्ड कर लेंगे, तो ये फैब्रिक होगा हमारा 4 फोल्ड। अब हमें लेना है अपनी चोली को और इसके ऊपर रख देंगे और सभी जगह से इसकी बराबरी से कटिंग कर देंगे। तो इसी की बराबरी से हमने चोली की जॉर्जेट भी निकाल ली है। तो घेर निकल गया, जॉर्जेट निकल गई। अब बची हमारी स्लीव्स, तो यहाँ से निकाल लेते हैं हम अपनी स्लीव्स। तो यहाँ से स्लीव्स निकालने के लिए सबसे पहले हम लगाएंगे कपड़े को एक सीधा करने का निशान। इसके बाद हम यहाँ पर एक निशान और लगा लेंगे 1 इंच का। ये लगा लिया हमने स्लीव्स को फोल्ड करने के लिए निशान। अब हमें यहाँ से इंची टेप को रखना है और इसमें हम बनाने वाले हैं चूड़ीदार स्लीव्स, जो रहेंगी हमारी 25 इंच की। तो 25.5 इंच पर निशान लगा लेना है। ये तो हो गई हमारी स्लीव्स की लंबाई। अब हमें चाहिए अपनी स्लीव्स की चौड़ाई। तो हमारे चेस्ट का चौथा भाग निकला था 8 इंच, तो 8 में 1 इंच प्लस करके इसकी चौड़ाई रख लेंगे हम 9 इंच। यहाँ से हम एक सीधी लाइन ड्रॉ कर लेंगे। अब हमें यहाँ से इंची टेप को रखना है और 3.5 इंच स्लीव्स को डाउन कर देना है। अब यहीं से हम स्लीव्स के आर्म होल्स का शेप ड्रॉ कर लेंगे। हमें यहाँ से इंची टेप को रखना है और हमारी स्लीव्स की गोलाई जो है वो है 8 इंच, तो 8 का आधा 4 इंच पे निशान लगाएंगे और 2 इंच का इसमें मार्जिन रख लेंगे। अब हमें राउंड वाली साइड से स्केल को इस तरह से रखना है और इसमें स्लीव्स का शेप ड्रॉ कर लेंगे और एक निशान हम 2 इंच अंदर लगा लेंगे फिटिंग का। तो ये हमारी स्लीव्स की मार्किंग हो चुकी है। अब इन्हीं निशानों के ऊपर से कटिंग कर देंगे।
यहाँ पर एक कट लगा देंगे, यहाँ से हमारी स्लीव्स फोल्ड हो जाएगी। एक कट हम यहाँ सेंटर पे लगा देंगे। अब यहाँ से हमें दो फैब्रिक पकड़ना है और नीचे वाले दो फैब्रिक में हम गोलाई कर देंगे। गोलाई हम कुछ इस तरह से करेंगे कि यहाँ से पतला पतला लेंगे और इस तरह से ये जो हमारा यहाँ पर फिटिंग का निशान है यहीं पर हम इस गोलाई को ख़त्म कर देंगे और गोलाई देना है हमें पत्ती के शेप में।
तो अब हमारी स्लीव्स की कटिंग भी हो चुकी है। तो स्लीव्स कटिंग होने के साथ ही हमारी पूरी ये वाली ड्रेस की कटिंग कंप्लीट हो चुकी है। ये रही हमारी चोली और ये रही स्लीव्स और ये रहा नीचे का घेर। तो नीचे का घेर में तो हमें अस्तर लगाना नहीं है और जो स्लीव्स में हम काउल वाला डिज़ाइन लगाएंगे वो हम जब चोली स्टिच कर लेंगे इसके बाद कटिंग करेंगे, क्योंकि आपको तब क्लियरली समझ में आएगा कि आपको किस तरह से आपकी स्लीव्स में लगाना है। तो आपको इतनी डिफ़िकल्ट सी ड्रेस की इतनी सरल कटिंग सरल लगी या नहीं लगी, जल्दी जल्दी कमेंट करके बताइए। और अगर आपको अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। तो चलिए अब इस वाली ड्रेस की स्टिचिंग करना स्टार्ट करते हैं।
तो सबसे पहले हम इन सारी चीज़ों को हटा देंगे और स्लीव्स को भी हटा देना है। सबसे पहले हम बनाएंगे चोली। तो हम इसको लेंगे और जॉर्जेट को खोल के सिंगल करके रख लेंगे। इसके ऊपर रख लेना है हमें अस्तर को। सभी जगह से कच्ची सिलाई लगाकर हम इनको अटैच कर देंगे और जो भी एक्स्ट्रा फैब्रिक हो रहा है इसकी हम फिनिशिंग कर देंगे। कच्ची सिलाई लगाकर इन दोनों को हमने अटैच भी कर दिया है और जो भी एक्स्ट्रा फैब्रिक था इसकी हमने फिनिशिंग भी कर दी है। तो अब हमें बनाना है इसमें टक्स। जो हमने एक इंच का फैब्रिक एक्स्ट्रा रखा था इसकी हम यहाँ पर टक्स बनाएंगे दोनों साइड। तो पहले हम इसको बीच में से फोल्ड कर लेंगे और यहाँ से इंची टेप को रखेंगे चार इंच पर और यहाँ पर एक निशान लगा देंगे। आधे इंच लगाएंगे इस साइड और आधे इंच लगाएंगे इस साइड और चार इंच रखेंगे हम इसकी लंबाई। अब यहाँ से स्केल को रखना है और एक लाइन ड्रॉ कर देनी है और इस तरह से हम एक तिरछी लाइन ड्रॉ करेंगे और एक इस साइड से ड्रॉ कर लेंगे। तो ये हमारा टक्स का निशान लग गया है। तो हम यहाँ पर दोनों साइड कट्स लगा लेंगे कि हमें यहाँ से टक्स बनानी है। तो ये चार इंच पर निशान मैंने अपनी फिटिंग के अकॉर्डिंग लगाया है और आपको अपनी फिटिंग के अकॉर्डिंग लगाना है। अगर आपको समझ नहीं आता है तो आप एक काम करिए, ये जो आपकी फिटिंग है यहाँ से ये आपको बिल्कुल सेंटर में ही आएगा ये निशान। ये आ रहा है हमारा सेंटर और ये आ रहा है निशान, ये देखिए। तो हमने दोनों साइड टक्स बना दी हैं और इसी की जैसे हमने बैक साइड भी टक्स बना दी हैं। ये जो टक्स बनाई है तो इसकी वजह से ये वाला हिस्सा ना ऐसा नीचे जाने लगा है, तो इसको हमें यहाँ से बीच में से फोल्ड कर लेना है। फोल्ड करके इस तरह से रख लेंगे। ये जो टक्स है, टक्स की बिल्कुल बराबरी से इस तरह से स्केल को रखना है और यहाँ पर निशान लगा देना है। अब यहीं से कर देंगे हम कटिंग। ये है हमारी फिटिंग का निशान, यहीं से कट लगा देंगे फिटिंग का। तो अब इसको हम ओपन करेंगे। अब हमारी चोली यहाँ से एकदम बराबर हो गई है और इसी के जैसे हमने बैक पार्ट की भी कटिंग कर ली है। तो अब हमें बनाना है इसमें नेक। तो जो हमने पट्टी कट की थी इसको हमें यहाँ से बाहर साइड से पतला पतला फोल्ड कर देना है और यहाँ पर रखेंगे और एक सेंटीमीटर दबाते हुए सिलाई लगाकर इसको यहाँ पर अटैच कर देंगे। तो बैक साइड की पट्टी हमने लगा दी है। अब हमें बनाना है फ्रंट साइड का नेक। तो ये जो हमने बकरम का शेप कटिंग किया था इसको लेना है, एक एक्स्ट्रा फैब्रिक ले लेना है और इस बकरम को यहाँ पर रखेंगे। यहाँ से इसको सिलाई लगाकर अटैच कर देंगे। बाहर साइड से इसकी कटिंग करेंगे और मार्जिन को इसके ऊपर फोल्ड कर देंगे। तो बकरम को हमने कपड़े के ऊपर अटैच करके रेडी कर लिया है। अब लेंगे हम अपनी चोली को और इस नेक को यहाँ पर रख देंगे। इसकी विड्थ हमने ढाई इंच रखी थी, इसकी पौने तीन रखी थी। अभी इतना सिलाई में दबेगा तो दोनों की पौने तीन इंच हो जाएगी और इसमें भी हमने सिलाई में दबा दिया तो इसकी भी पौने तीन इंच हो गई, तो दोनों की बराबर हो जाएगी। इस नेक को हमें यहाँ पर रखना है, बकरम के बिल्कुल बगल से सिलाई लगा देना है और इसको पूरा अंदर पलट देंगे। तो नेक को पूरा हमने अंदर पलट के रेडी कर लिया है। अब हमें लेना है अपना बैक पार्ट और फ्रंट पार्ट को इसके ऊपर रख देना है उल्टा करके। यहाँ से इसको मिलाएंगे और बैक वाली पट्टी को फ्रंट वाली पट्टी के ऊपर पलट देंगे। पक्की सिलाई लगाकर शोल्डर को अटैच कर देंगे और इसी तरह से इस वाले शोल्डर को भी अटैच कर देंगे। इस तरह से इस पट्टी को बाहर करना है। पट्टी को पूरा पीछे साइड करेंगे, कच्ची सिलाई लगाकर अटैच कर देंगे। यहाँ पर तुरपाई करेंगे और बाद में कच्ची सिलाई को हटा देंगे। दोनों साइड के नेक रेडी करने के बाद अब हमें लगाना है अपनी स्लीव्स। स्लीव्स हमारी लगेंगी दो पार्ट में, एक हमारी रहेंगी फुल स्लीव्स और एक हमारी रहेंगी Cowl स्लीव्स। तो पहले इसमें लगेगी हमारी Cowl स्लीव्स। तो ये जो हमारा शोल्डर है यहाँ से हमें इंची टेप को रखना है ढाई इंच पर और यहाँ पर हम एक निशान लगा देंगे और यही निशान ढाई इंच पे हम इस साइड भी लगा देंगे। दोनों साइड हमने ढाई ढाई इंच पर निशान लगा लिया। ये हो गया हमारा टोटल पाँच इंच का। यहाँ से हमारा बीच में गैप रहेगा और यहाँ से हमारा काउल बनना स्टार्ट होगा, यहाँ से इस तरह से। और यहाँ से हम बनाएंगे इस काउल को लगभग तीन इंच का। तो यही तीन इंच का निशान हम इस साइड भी लगा लेते हैं। अब काउल बनना हमारा यहाँ से स्टार्ट होगा और यहाँ पर एंड होगा। तो यहाँ से इस इंची टेप को हम इस तरह से रखेंगे और इस तरह से हम इसको राउंड कर लेंगे। ये देखिए, तो ये राउंड जो है हमारा ये आ रहा है हमारा दस इंच पर। तो इसके बीच का जो गैप रहेगा हमारा काउल का वो रहेगा दस इंच का और यहाँ पर हम इसको एंड करेंगे। तो ये तो हम अपने अकॉर्डिंग कितना भी रख सकते हैं, आप दस, पंद्रह, बीस इंच अपने अकॉर्डिंग रख सकते हैं। तो हमें Cowl स्लीव्स कटिंग करने के लिए ये जो हमने अपना घेर कटिंग किया था और इसमें से ये जो ऊपर से फैब्रिक बचा था इसी में से हम ये Cowl स्लीव्स बनाने वाले हैं। तो यहाँ से लेके यहाँ तक इसका गैप रखने वाले हैं हम दस इंच। तो इसका कर लेंगे आधा क्योंकि ये फैब्रिक है हमारा डबल फोल्ड, तो हो जाएगा हमारा पाँच इंच। तो यहाँ से लगाना है हमें पाँच इंच पर निशान। इसके बाद इसकी जो लंबाई आ रही है वो है हमारी अठारह इंच की और हम लंबाई पूरी रख लेंगे। इसके बाद यहाँ से इसका जो गैप रहेगा, इसका गैप रखने वाले हैं हम ट्वेंटी फोर इंच का। तो इसका कर लेंगे हम हाफ क्योंकि ये कपड़ा रखा है हमारा डबल में, तो आ जाएगा हमारा ट्वेल्व इंच। तो यहाँ से हम लगा देंगे ट्वेल्व इंच पर निशान। तो यहाँ से लगा दिया हमने दस का आधा पाँच इंच पे निशान और यहाँ से लगा दिया हमने चौबीस का आधा बारह इंच पर निशान। इसमें यहाँ से ऐसे कर देनी है गोलाई और यहीं से कर देनी है इसकी कटिंग।
ये हमारी काउल की कटिंग हो गई है। अब हमें इसको यहाँ से फोल्ड करना है और यहाँ से फोल्ड कर देना है। तो इसको हमने यहाँ से फोल्ड कर दिया है और यहाँ से भी फोल्ड कर लिया है। अब ये जो दोनों साइड है इसमें हमें बनानी है यहाँ पर इस तरह से छोटी छोटी प्लेट्स। आप प्लेट्स भी बना सकते हैं, गैदर्स भी बना सकते हैं, जिस टाइप का आपको पसंद आए आप उस टाइप से बना सकते हैं। और इसको हम यहाँ पर इस तरह से अटैच करेंगे। इसका गैप है हमारा तीन इंच का, तो जो भी प्लेट्स या गैदर्स जो भी आप बनाएंगे यहाँ पर आपको तीन इंच में ही बनाकर रेडी करनी है दोनों साइड। इसी के जैसे हमने इस साइड पे गैदर्स बना दी हैं। अब ये हमने जो दोनों साइड गैदर्स बनाई हैं इनको हमें यहाँ पर इस तरह से अटैच करना है। ये फैब्रिक हमारा सीधा है, ये भी हमारा यहाँ से सीधा है। इसको हम इस तरह से पलट देंगे, इसको हम यहाँ पर अटैच कर देंगे और इसको हम यहाँ पर अटैच कर देंगे और यहाँ पर सिलाई लगा देंगे। तो एक काउल स्लीव्स तो हमने इसमें अटैच कर दी है, इसी तरह से हम इस साइड भी अटैच कर देंगे। इसी के जैसे हमने इस साइड वाली काउल स्लीव्स को भी अटैच कर दिया है। तो दोनों काउल स्लीव्स तो हमारी अटैच हो चुकी हैं। अब हमें लेना है अपनी नॉर्मल स्लीव्स को, इनको हमें यहाँ से खोल के सिंगल कर लेना है। और ये जो हमने फोल्ड करने के लिए रखा था यहाँ से हम इसको एक और ये दो, दो पलटी में दोनों स्लीव्स को फोल्ड कर देंगे। दोनों स्लीव्स को हमने फोल्ड कर दिया है। अब हम इनको अटैच करेंगे नॉर्मल स्लीव्स की तरह। अब हम इन स्लीव्स को अटैच कर देंगे। नॉर्मल स्लीव्स की तरह दोनों स्लीव्स को हमने अटैच कर दिया है। अब हमें करना है यहाँ पर घेर अटैच। तो ये ले लिया है हमने अपने घेर को, यहाँ से इसको ओपन कर देना है। तो देखिए फ्रेंड्स, हमने अपने घेर को खोल के रख लिया है। अभी हमारा ये घेर डबल में रखा हुआ है और ये सीधा है, यहाँ से ये फैब्रिक हमारा सीधा है। और हमने ले लिया है अपनी चोली को। अब हमें अपनी चोली को रख लेना है इस तरह से। इस वाले घेर को हम इस साइड से लेंगे, जिस साइड से हमारा नीचे साइड से पैक है इस साइड से हम लेंगे और इसको फ्रंट वाले पार्ट के ऊपर यहाँ से ऐसे रख लेंगे और यहीं से हम बनाएंगे इसमें प्लेट्स। तो ये जो हमारा फिटिंग का कट है, फिटिंग के कट से हमें बस किनारे ही बाहर करना है और बाकी यहीं से हम सिलाई लगाते जाएंगे। और इसमें हम बना रहे हैं एक एक इंच की प्लेट। तो ये आ गया हमारा सेंटर का कट और ये आ गया हमारी चोली के सेंटर का कट। यहाँ पर ये दोनों मिल जाएंगे, ये वाले ये यहाँ पर दोनों मिल रहे हैं। इससे पता चल जाता है कि हमारी प्लेट्स एकदम सही बन रही हैं। अगर आधे ही चोली में आपको पता चल जाए कि कट हमारा गड़बड़ जा रहा है, ज़्यादा स्पेस है, तो आप पहले ही इसको उधेड़ के सही बना लें। तो हमारी प्लेट्स तो बन चुकी हैं, यहाँ से इसको पलट देंगे, ये देखिए। और ये जो प्लेट्स हैं इनका डायरेक्शन कर देंगे हम ऊपर, मार्जिन का, ये जो मार्जिन है इसका डायरेक्शन कर दिया हमने ऊपर और ऊपर लगा देंगे एक सिलाई।
तो एक साइड तो हमने इसमें प्लेट्स बना दी हैं और अभी हमारी जो ड्रेस है उसकी कंडीशन कुछ इस टाइप की है। तो अभी बहुत समझने वाली बात है फ्रेंड्स, बहुत ही ज़्यादा ध्यान से आपको समझना पड़ेगा। यहाँ से ये वाला जो पोर्शन है ना, ये हमारा सेंटर का कट है सेकंड वाली कमर का। तो यहाँ से ये फैब्रिक हमारा इस तरह से आएगा। तो ये जो हिस्सा है ना, ये वाला, ये वाला हमारा जाएगा बैक साइड। तो यहीं से हम जाएंगे इधर से ऐसे बैक साइड और यहाँ पर इसको रखेंगे और यहाँ पर हम प्लेट्स बनाना स्टार्ट करेंगे और एक एक इंच की प्लेट हम यहाँ पर भी बना देंगे जैसे हमने ये आगे साइड बनाई है। तो बैक साइड भी हमने प्लेट्स बना दी हैं और इसके ऊपर हमने बूट की सिलाई भी लगा दी है, ये देखिए। अब हमें करना है इस ड्रेस की फिटिंग। तो इसको हमें इस तरह से यहाँ से पलट देना है, ये देखिए, और इस तरह से मिला देना है। यहाँ से फिटिंग लगाना स्टार्ट करेंगे, इस वाले निशान पे जाते हुए यहाँ से लेके पूरे यहाँ तक की फिटिंग कर देंगे। ऐसे ही हम लगाएंगे इस साइड की फिटिंग। यहाँ से फिटिंग लगाना स्टार्ट करेंगे, यहाँ से जाते हुए ये वाले कट को मिलाते हुए यहाँ से लेके पूरे यहाँ तक फिटिंग कर देंगे। और ये जो हमारा काउल है इसको हमें पूरा अंदर ही छोड़ देना है, यहाँ से लेके यहाँ तक और यहाँ से लेके पूरे यहाँ तक, दोनों साइड की कर दी हमने फिटिंग। और इसकी फिटिंग भी बिल्कुल नॉर्मली होना थी जैसे बाकी ड्रेसेस की फिटिंग होती है, कुछ भी अलग नहीं था। बस अब हमें ये जो नीचे वाला पार्ट है इसको हमें यहाँ एक साइड से ले लेना है और यहाँ से किनारी है इसलिए हम इसको एक पलटी में फोल्ड कर देंगे। तो एक पलटी में हमने इसको फोल्ड कर दिया है। अब इसी के साथ हमारा ये पूरा ड्रेस बन चुका है। तो जल्दी से कर लेते हैं इसको सीधा और देखते हैं लुक कैसा आया है। Are you ready? तो ये रही हमारी ड्रेस। तो चलिए फ्रेंड्स, अब मैं आपको इसको वेयर करके दिखाती हूँ लुक कैसा आया है इसका। तो देखिए फ्रेंड्स, इस वाली ड्रेस को मैंने वेयर कर लिया है और ये लग रही है हमारी कुछ इस टाइप की। और ये रही हमारी काउल वाली स्लीव्स। तो बताइए फ्रेंड्स जल्दी जल्दी कमेंट करके कि आपको ये पूरा ड्रेस का लुक कैसा लग रहा है। और अगर आपको ये ड्रेस अच्छी लग रही है तो जल्दी जल्दी वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। तो मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में, जब तक के लिए बाय बाय।